नमस्कार दोस्तों, बी यार हेल्थ सिल्यूशन में आपका स्वागत है। जादातर लोग दाग धब्बे वाले केले को सड़ा हुआ समझ कर उसे फेक देते हैं। यानि कि जादातर लोग दाग धब्बे वाले केले खाना पसंद नहीं करते। क्योंकि उन्हें लगता है कि ये केले क सड़े हुए हैं, लेकिन दोस्तों ऐसा बिलकुल भी नहीं है। जिन केलो के उपर काले दाग होते हैं, उनमें पॉस्टिक तत्व दूसरे केलो के मुकाबले जादा होते हैं। आज हम आपको यहीं बताने वाले हैं, अगर आप दाग धब्बे वाले केलो को खाते हैं, तो वो आपके शरीर को कितना फाइदा कहते हैं। खायदा होगा, तो वो है आपको कैंसर से लड़ने में मदद मिलेगी। हर एक के शरीर में हैं, यानि कि कैंसर की कोशिकाएं हर एक के शरीर में होती हैं। लेकिन इन कोशिकाओं को एक जगा पर इकठा ना होने दें, उसके लिए केला हमारी मदद करता है। धब्बे वाले केले खाने से हमारे शरीर से immunity boost होती है, जिससे cancer जैसी बिमारी से लडने से हमारे शरीर को मदद मिलती है, इसके अलावा यदि आप काले धब्बे वाले केले खाएंगे, तो आपका पाचन तंत्र जादा मजबूत होता है, कुछ लोगों को लगता है कि केले खाने से constipation हो जाती है जाने किüs कब्स की समस्या हो जाती है लेकिन दोस्तों ये दब होता है जब आप धब्बे रहीत केले खाते हैं अगर आप धब्बे वाले केले खाएंगे तो उससे आपको कभी भी constipation नहीं होगी और धब्बे वाले केले खाने का सबसे बड़ा फाइदा है आपको वजन बढ़ाने में मदद मिलती है ऐसे लोग जो दुबले पतले हैं और जो मोटे होना चाहते हैं तो उनको हमेशा काले धब्बे वाले केले ही खाने चाहिए क्योंकि इन में पॉस्टिक तत्व काफी काफी है जिस कारण से ये केले हमारे वजन को बढ़ाने में बहुत ही मदद करते हैं इतना ही नहीं अगर आप काले धब्बे वाले केले खाएंगे तो इससे हाई बीपी और लो बीपी दोनों रोगों में फाइदा मिलता है अगर आप बीपी के मरीज है यानि कि अगर आप का ब्लड प्रेशर हाई या फिर लो रहता है तो आपके लिए काले धब्बे वाले केले खाना सबसे फाइदेमन है क्योंकि इसके अंदर पॉटाशियम काफी मात्रा में होता है और इसके अंदर का पॉटाशियम ही हमारे शरीर के ब्लड सर्कुलेशन को मजभूत करता है औ तो ऐसे में अगर आप वो केले खाएंगे तो आपको शरीर में खून की कमी कभी भी नहीं होगी तो दोस्तों ये है कुछ फाइदे अगर आप काले धब्बे वाले केले खाते हैं तो बस आप ध्यान रखें कि जब भी आप मार्केट में जाएं तो काले धब्बे वाले केल और इसके अलावा आप अपने शरी को स्वस्त्र रखने के लिए फ्राइट फूड या फिर जंक फूड का सेवन ना करें तो आपके लिए सबसे अच्छा है इसी के साथ ही दोस्तों अगर आपको ये वीडियो पसंद आया हो तो इसे आप लाइक कीजिए आपने दोस्तों रि